Muzaffarpur में एक सनसनीखेज मामला सामने आया। दरअसल Facebook से एक लड़की को कांटेक्ट होता है, दोस्ती भी हो जाती है और दोस्ती के माध्यम से उस लड़की को एक प्रलोभन दिया जाता है कि आपको नौकरी दी जाएगी, आप जल्द से जल्द मुजफ्फरपुर आए और अपना नौकरी पाए। लगभग बीस हज़ार रुपये की उनसे उस लड़की से ठगी की जाती है और लड़की जब बीस हज़ार रुपया पेमेंट करती है, जब लड़की उस इंचार्ज से पूछता है कि हम ये बीस हज़ार रुपया क्यों दे रहे हैं, तो वो इंचार्ज सीधी तौर पर यही बताता है कि आपको खाना और हॉस्टल का चार्ज इस बीस हज़ार रुपये से पूरी हो जाएगी और नौकरी जो मिलेगा वो आपको बाद में मिलेगा, लेकिन अभी जो आपको बीस हज़ार रुपया लग रहा है उसका यही खाना और हॉस्टल का चार्ज लग रहा है। इस बात के बाद जब वो लड़की आगे की ओर बढ़ती है तो देखा जाता है कि जहां उसे रखा गया है उसमें लगभग दस ऐसे लड़की ऐसी लड़कियां हैं जिनको पहले से ही रखा गया था। और बात करेंगे जब वहां पर देखा गया तो और लड़के भी थे जिनको इस तरह का प्रलोभन दिया गया था, नौकरी का झांसा दिया गया था। अब बात करेंगे नौकरी देने की, जब बातें सामने आती है तो उसको एक अलग सेपरेट कमरा में रखा जाता है, उसके साथ अत्याचार की किया जाता है, उसके साथ मारपीट की जाती है और उसका यौन शोषण किया जाता है। यह पूरा मामला से लोग लड़की जो है वो हतोत्साही हो होकर अपने न्याय के लिए जगह जगह घूमती है, थाने जाती है, थाने में एफ I R दर्ज करवाना चाहती है, लेकिन एफ I R दर्ज नहीं होता है। उससे हार कर जब लड़की कोर्ट में आती है तो लड़की में का कोर्ट में आवेदन दर्ज होता है और उसी के आधार पर थाना में भी एफ I R दर्ज की जाती है। इस पूरे मामले को लेकर डी एस पी टू और पीड़िता का क्या बयान है, इन सब को आप सुनिए।
ये एक मामला सामने आया।
देखिए, कुछ कुछ समय पहले ये संज्ञान में आया है कि एक कंपनी है जो फर्जी तरीके से कॉल सेंटर चलाने की कोशिश कर रही थी, जिसमें महिलाओं को ल्योर करके और उनसे उन, उनके साथ धोखाधड़ी किया जा रहा था। इस संबंध में नौ तारीख को नौ छः दो हज़ार चौबीस को एफ I R दर्ज कर ली गई है और वादिनी का बयान ले लिया गया है और इस संदर्भ में जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो आगे की कार्रवाई कर रहे हैं और इस केस को हम इन्वेस्टिगेट करके जो अग्रतर अनुसंधान है वो ज़रूर किया जाएगा।
मुझे मोबाइल में स्पेस ही नहीं।
साथ वाला उनका फ़ोटो वोटो है आपके पास? वो सब ले लीजिए।
हाँ, भेज देंगे भेज देंगे। स्किम शीट नहीं
एक्चुअली सुकून नहीं मिलता आपको, इतना ज़्यादा भीड़ भाड़ होता है।
नहीं, स्किम शीट वो नहीं कर रहा हूँ। स्किम शीट अपना खुद कर देंगे, उसका मतलब ही नहीं है।
मेन डॉक्टर।
और।